So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे iPhone 14 सीरीज़ में आपको कुछ इस टाइप का एरर यहाँ पे शो करता है जिसमें लिखा रहता है FaceTime and iMessages you carrier may charge for SMS messages use to activate activate FaceTime and iMessages iMessage. तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। देखिए, जब आपको इस टाइप का एरर देखने को मिलता है तो सिंपल आपको आई मैसेजेस एंड FaceTime को एक्टिवेट करना रहता है। तो आप ओके पे क्लिक करेंगे एंड आप एक्टिवेट भी कर सकते हैं, आपका यह एरर भी हट जाएगा। ठीक है, आ, ये सबसे आसान तरीका है। ओके, या फिर आप चाहते हैं कि इस टाइप का आपको एरर देखने को न मिले तो आप सिंपल जाए अपने iPhone 14 सीरीज़ की सेटिंग्स में, then आप क्लिक करें जनरल पे, स्क्रॉल करें, ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन पे क्लिक करें, रीसेट पे क्लिक करें और सिंपल आप अपने iPhone 14 सीरीज़ की जो आल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करें। ठीक है, इसमें आपके स्टोरेज का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना, then definitely आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। सो टॉपिक is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.